हेलो गाइस, आप सबका फिर से स्वागत है आपके चैनल Go Guru पे। तो कल हमने जो वीडियो अपलोड किया था वो था Strings के रिलेटेड, कि Strings को golang के अंदर कैसे यूज़ किया जाता है एंड कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में। अगर कोई इस वीडियो को नहीं देख पाया है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा ताकि आप लोग यहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो आज आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है Arrays। तो चलिए Arrays के बारे में कुछ पढ़ते हैं कि Arrays होते क्या हैं एंड उसको golang के अंदर कैसे यूज़ किया जाता है। तो जो बेसिकली Arrays हैं वो सिमिलर हैं to other languages like Java, Node and C plus plus. जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लिखा हुआ है कि Arrays जो होते हैं वो सिमिलर होते हैं। अब जो Arrays हैं वो क्या, कौन से टाइप का डेटा कंज्यूम करते हैं? एरे जो होते हैं वो same similar type of data को कंज्यूम करते हैं। अब सिमिलर टाइप ऑफ डेटा को कैसे हम समझते हैं, थोड़ा सा डीपली समझते हैं। जैसे मैं किराना स्टोर पे गया और मैंने कोई भी ब्रांड का बिस्किट का पैकेट खरीदा। अब जिस ब्रांड का मैं बिस्किट का पैकेट खरीदूंगा, अब अगर मैं उसको खोलूंगा तो ऑब्वियसली बात है उसके अंदर उसी ब्रांड के बिस्किट ही पाए जाएंगे, ऐसा नहीं है कि किसी और ब्रांड के बिस्किट पाए जाएंगे। तो वैसे ही अगर एरे को मैं एक इंटीजर टाइप का डिक्लेयर करता हूँ तो उसमें इंटीजर ही वो लेगा, ऐसा नहीं है कि String भी उसमें ले सकता है वो। तो ये तो हो गया सिमिलर डेटा टाइप का एग्जाम्पल। अब यहाँ पे Arrays जो होते हैं वो होते हैं फिक्स्ड लेंथ के, कि अगर मैंने एक बार एरे की लेंथ डिक्लेयर कर दी कि इसकी टू है तो मतलब फिर वो टू ही है, ऐसा नहीं है कि रन टाइम पे वो बढ़ जाएगी। अब फिक्स्ड लेंथ की होने की वजह से golang में इसका एक डिसएडवांटेज हो जाता है। तो उस डिसएडवांटेज को किसने दूर किया? स्लाइसिस ने। अब स्लाइसिस क्या होता है, स्लाइसिस हम अपनी अपकमिंग वीडियोस के अंदर देखेंगे। तो अभी के लिए आप ये समझ लो कि जो फिक्स्ड लेंथ है एरे की, उस डिसएडवांटेजेस को स्लाइसिस ने दूर किया golang के अंदर। तो Arrays की एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए आप कैसे एक्सेस कर सकते हो? इंडेक्स ऑपरेटर यूज करके। इंडेक्स ऑपरेटर ये होता है गाइस, स्क्वायर ब्रैकेट। अब Arrays का जो इंडेक्स होता है वो कहाँ से स्टार्ट होता है एंड कहाँ पे जाके एंड होता है? जीरोथ इंडेक्स पे स्टार्ट होता है वो, एंड कहाँ पे होता है? टोटल एरे की लेंथ में से माइनस वन। अब जो गाइस जीरो से स्टार्ट होगा, ऑब्वियसली बात है अगर मैं दस तक जाना चाहूँ तो नौ नौ पे ही मेरा टेंथ एलिमेंट मेरे को मिल जाएगा। तो अभी हम बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। तो चलिए, अब Arrays होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं, one dimensional and multi dimensional. ठीक है गाइस, तो एरे को मैंने यहाँ पे दो तरीके से डिक्लेयर कर रखा है। पहला तो वेर कीवर्ड के साथ, दूसरा शॉर्ट हैंड मेथड के साथ। तो <clears throat> ये तो है वेरिएबल नेम।
ये है उसकी लेंथ एंड ये है उसकी टाइप कि ये कौन से टाइप का एलिमेंट को कंज्यूम करेगा। सेम उसी तरह ये क्या है, वेरिएबल नेम, ये उसकी लेंथ है और ये किस टाइप के एलिमेंट्स को एक्सेस करेगा या अपने अंदर कंज्यूम करेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने एरे वन को भी कुछ वैल्यू असाइन की हुई है एंड एरे टू को भी कुछ वैल्यू असाइन की हुई है। तो चलिए आए हैं उसके बारे में देखते हैं। मैं ये कोड को कमेंट कर रहा हूँ ताकि आप लोग आउटपुट में पजल ना हो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे go run main dot go किया। सॉरी गाइस, एक पैकेज को अनकमेंट कमेंट करना था। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोनों Arrays की आउटपुट आ चुकी है वन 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 वन। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यही असाइन किए थे। चलिए इसके लिए कुछ और वैल्यू असाइन कर देते हैं, जैसे सम String. तो अभी हम अगर देखें आउटपुट इसकी, तो जैसा कि आप देख सकते हैं पहले का है वन वन एंड दूसरे का क्या है सम String एंड टू। तो वही असाइन किया वही प्रिंट हुआ। अब हम करते हैं कि एरे को, एरे के हर एक एलिमेंट को कैसे एक्सेस किया जा सकता है। तो इसके लिए आती है गाइज एक फॉर लूप। तो अभी के लिए मैं ये वाली फॉर लूप को ही अनकमेंट करूंगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक पैकेज यूज किया हुआ जो कि है रिफ्लेक्ट। अगर आप भी रिफ्लेक्ट को यूज करना चाहते हैं तो इसको यहाँ से इंपोर्ट में सेक्शन में से मेंशन करके आप यूज कर सकते हैं। एंड रिफ्लेक्ट का एक मेथड होता है टाइप ऑफ, जो बेसिकली क्या रिटर्न करता है कि जो भी हम इसके अंदर पास कर रहे हैं डेटा, वो किस टाइप का डेटा है उसको रिफ्लेक्ट कर दो। तो ये गाइज वही प्रिंट करेगा। अब ये लूप हमारी क्या प्रिंट करेगी, जीरो से ये स्टार्ट हो रही है और ये कहाँ तक जाएगी, दो से एक नीचे तक जाएगी, मतलब जीरो और वन तक जाएगी, क्योंकि ये कंडीशन होती है बीच वाली। एंड जो ये होता है ये इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट को रिप्रेजेंट करता है। अब हम यहाँ पे इंक्रीमेंट कर रहे हैं तो ये फॉर लूप का सिंटैक्स हो गया गाइस। अब जैसे ही मैं इसको प्रिंट करवाऊंगा तो ये मेरा क्या प्रिंट करेगा, one two, type of int. जैसा कि आप देख सकते हैं वन हमारा इंटीजर था तो टू भी हमारा इंटीजर था। तो जैसे ही वो रिफ्लेक्ट के अंदर आया उसने उसकी टाइप रिटर्न कर दी एंड जो भी एलिमेंट प्रिंट करवाने थे वो प्रिंट यहाँ पे करवा दिए। अब गाइज ये तो हो गया एक तरीका फॉर लूप को यूज करने का। अब एक golang के अंदर मेथड होता है एरे की लेंथ फाइंड करने का, वो होता है एल ई एन। उसके अंदर हम एरे पूरा पास कर देते हैं और वो उसकी लेंथ रिटर्न कर देता है। अब एरे टू को मैंने यहाँ पे आ, आ, इस मेथड के अंदर पास कर दिया। अब ऑब्वियसली बात है ये दो लेंथ का है तो ये दो ही रिटर्न करेगा। ये सेम यही लूप के जैसा रिएक्ट करेगा।
क्योंकि मैंने यहाँ पे कंडीशन भी वही लगा रखी है कि जो आई है वो दो से एक कम तक चले और आई ज़ीरो से स्टार्ट हो और आई प्लस प्लस हो हर लूप की आइटरेशन पे। आइटरेशन का मतलब ये होता है गाइस कि हम एरे की एक एक एलिमेंट को एक्सेस करना चाहते हैं। तो जैसा कि मैं यहाँ पे इसको प्रिंट करवाऊंगा तो आप लोग देख सकते हैं जो सम String है वो भी String टाइप का है एंड टू भी जो है वो String टाइप का है। अब हम यहाँ पे भी देख सकते हैं हमने सम String ही असाइन कराया था और टू ही असाइन करवाया था एरे टू को। अब आते हैं गाइस कुछ इंटरव्यू लेवल के क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक तरीके से जो है एरे डिक्लेयर किया हुआ है, ये शॉर्ट हैंड मेथड यूज करके है, ये भी शॉर्ट हैंड मेथड यूज करके है, बट ये सम कोई इंटरव्यूअर ऐसे पूछ लेता है कि ये एक स्लाइस है कि ये एक एरे है। अब आप पूछेंगे कि स्लाइसेस तो आपने बताया नहीं, तो गाइज इसमें हमने कुछ नहीं करना, ये एक एरे ही है, ये स्लाइस नहीं है। अगर आपको स्लाइसेस के बारे में नहीं पता और आपके सामने ये चीज रख दी जाती है तो आपने कुछ नहीं बोलना, ये एरे ही है। इसकी जो लेंथ है वो बेसिकली जितने हमारे अंदर एलिमेंट्स होंगे उतनी ही इसकी लेंथ बन जाएगी, ठीक है। ये आप, ये डायनेमिक लेंथ नहीं है। ये अब यहाँ पे मैंने सात एलिमेंट दे रखे हैं, तो ये इनिशियल मतलब जब मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ इस, इस एरे को, उसी टाइम पे मेरे को एलिमेंट्स भी असाइन करवाने होंगे, तभी जाके ये लेंथ को ले पाएगा। तो अगर मैं इसकी दोनों की लेंथ प्रिंट करवाऊं तो जैसा कि आप देख सकते हैं पहले वाले की है तीन, दूसरे वाले की है आठ। अब मैंने सात बोला था तो मैंने एलिमेंट काउंट नहीं किए थे, जैसे कि मैं अभी काउंट करके बताऊंगा, zero one two three four five six seven. अब एलिमेंट तो है जीरो टू सेवन, बट जो लेंथ है वो है क्या, एट, क्योंकि ये जीरो इंडेक्स से स्टार्ट होते हैं जो Arrays हैं। अब आते हैं कुछ कंपैरिजन। अब golang के अंदर Arrays के अंदर भी हम कंपैरिजन कर सकते हैं गाइस। तो वो कैसे कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे तीन टाइप के एरे डिक्लेयर किए हुए हैं, एक वही टाइप का डिक्लेयर किया हुआ है जो मैंने अभी डिस्कस किया था। इसकी लेंथ क्या होगी गाइस, आप क्या आप बता सकते हैं? ऑब्वियसली बात है थ्री होगी, क्योंकि इसके अंदर जीरो वन टू तीन एलिमेंट हैं तो लेंथ उसकी तीन होगी। अब यहाँ पे मैंने तीन एरे डिक्लेयर किए हुए हैं एंड उनके बीच में कंपैरिजन करवाऊंगा। कंपैरिजन क्या होता है गाइस, जब मैं ये बोलूं कि ये दो चीजें हैं, इनके बीच में आपको क्या सिमिलरिटीज और डिसिमिलरिटीज दिख रही हैं, तो उसको कहते हैं कंपैरिजन। अब अगर मैं तीन यहाँ पे मैंने प्रिंट एल एन लगा रखा है, मतलब प्रिंट करवा रखा है कंपैरिजन को ही। अब अगर मैं बोलूं क्यू वन अगर क्यू टू के इक्वल है तो मेरा ट्रू प्रिंट हो, अदरवाइज मतलब कंडीशन ट्रू में जाए, अदरवाइज मेरी फॉल्स में जाए। तो क्यू वन के एलिमेंट है नौ नाइन सेवन सिक्स एंड दूसरे के भी नाइन सेवन सिक्स हैं, तो गाइस पहला तो ट्रू होगा। अब दूसरा और तीसरे की बात करूं तो दोनों के अंदर डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, तो Q two and Q three इसका आएगा फॉल्स एंड Q1 और Q3 का कंपैरिजन भी आएगा फॉल्स। तो जैसे कि हम यहाँ पे प्रोग्राम रन करके देख रहे हैं तो जैसे ही हमने डिस्कस किया था वैसे ही आउटपुट आया है, पहले वाले का ट्रू, दूसरे वाले का फॉल्स एंड तीसरे वाले का भी फॉल्स। अब गाइज ये तो हो गया वन डायमेंशनल एरे के बारे में। अगर आप मल्टी डायमेंशनल एरे के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं इसके लिए एक और सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। गाइज मैं दोनों दोनों Arrays के बारे में एक ही वीडियो के अंदर नहीं डिस्कस करना चाहता ताकि आप लोग पजल ना हो। आप लोग Arrays के बारे में अच्छे से समझें क्योंकि ये बहुत अच्छा टॉपिक है। और गाइज हो सकता है ये कुछ टाइम के लिए आपको बोरियत भी लगे, बट अगर आप पूरी वीडियो सुनोगे तो ऑब्वियसली बात है आप अच्छा कंटेंट पाओगे। तो guys thank you for watching and subscribe करते रहना, ऐसे ही प्यार बांटते रहना।